नमस्कार दोस्तों, भाइयों, प्यारे किसान साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से YouTube channel Infotech farming leader में। किसान साथियों, आज दिनांक हो चुकी है 11 अप्रैल 2023, दिन हो चुका है मंगलवार का, समय हुआ है अभी हाल फिलहाल साढ़े दस बजे हैं और वीडियो आपको देखने को मिलेगा पौने ग्यारह से ग्यारह के बीच में। किसान साथियों, बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी और शाजापुर मंडी। दोनों मंडियों में आलू, प्याज, लहसुन तीनों जिनसों में क्या परिवर्तन देखने को मिला है भाव में और शुरुआती नीलामी का क्या रेट निकल कर आया। आवक की जानकारी हमने आपको सुबह दे दी है, नहीं देखा हो वीडियो तो जाइए देखिए, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और कमेंट करें। चैनल में जो भी भाई पहली बार विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन बटन जो घंटी का बटन उसे जरूर दबाएं ताकि हमारे जो नोटिफिकेशन है वीडियो के वो आप तक समय से पहुंच सके। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। उसके पहले आपसे दोनों हाथ जोड़कर निवेदन है, जो भी भाई पहली बार विजिट किए हैं चैनल को वो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि वीडियो पूरा देखते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते। आप सब सबसे बड़ी गलती आपकी, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करा करें, आपके लिए तो मेहनत करते हैं। चलिए शुरुआत कर लेते हैं इंदौर मंडी की। इंदौर मंडी का आज का जो रेट निकल कर आया है, शुरुआती नीलामी का मंडी को स्टार्ट हुए चालू हुए को मात्र आधा घंटा हुआ है, क्योंकि अभी साढ़े दस का समय हुआ है। शाजापुर मंडी की बोली हमारी समाप्त के लगभग लगभग है, क्योंकि काफ़ी समय से बोली चल रही है। बात कर लेते हैं सबसे पहले इंदौर की चौइत्रा मंडी। इंदौर की चौइत्रा मंडी में किसान साथियों प्याज में कहीं ना कहीं पच्चीस से तीस रुपये पचास रुपये के लगभग लगभग की हमें आज तेज़ी देखने को मिली है, वो भी हल्की फुल्की। नासिक का जो प्याज है हमारा वो आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपये तक आज हमें देखने को मिला है। और हमारा जो नेफेड प्याज है वो ज़्यादातर लोट आज साढ़े नौ सौ रुपये, इक्का दुक्का लाट एक हज़ार रुपये और एक लोट एक हज़ार ग्यारह रुपये प्रति कुंटल तक बिक चुका है। बात कर लेते हैं किसान साथियों इंदौर की चौइत्रा मंडी में आलू की, तो आलू हमारा तेरह रुपये तक जा रहा है। और बात कर लेते हैं लहसुन की, तो देसी लहसुन हमारी बासठ सौ रुपये और रोटी हमारी साढ़े सात हज़ार रुपये, रियावन सिल्वर भी साढ़े सात हज़ार रुपये, जी टू हमारी सात हज़ार रुपये तक जा रही है। तो ये है किसान साथियों इंदौर की चौइत्रा मंडी की पूरी जानकारी। बात कर लेते हैं शाजापुर मंडी की। शाजापुर मंडी में किसान साथियों सबसे पहले हम शुरुआत में आलू को लेते हैं। आलू में जो ज्योति वैरायटी का आलू है वो साढ़े बारह तेरह साढ़े बारह तेरह रुपये तक टच हो रहा है शाजापुर मंडी में। बाकी जितने प्रकार के आलू वो बारह रुपये तक ही बिक रहे हैं। वहीं अगर बात करें किसान साथियों हम लहसुन की, तो लहसुन कल सत्तावन सौ रुपये बिकी थी शाजापुर मंडी में, लेकिन आज छः हज़ार रुपये टच हो चुकी है। और इक्का दुक्का लाट किसान साथियों छः हज़ार एक सौ इकतीस रुपये तक भी चला गया है। तो कहने का मतलब सीधा तात्पर्य कल से चार सौ साढ़े चार सौ रुपये का आज हमें लहसुन में तेज़ी देखने को फिर से मिला है। कल माइनस हुआ था क्योंकि आवक ज़्यादा थी, आज वापस से बढ़ गया है। प्याज की अगर बात करें किसान साथियों तो हमारा जो प्याज है नासिक का नया प्याज वो बिक रहा है किसान साथियों हमारा शाजापुर मंडी के अंदर आठ सौ रुपये प्रति कुंटल तक, और नेफेड प्याज हमारा बिक रहा है साढ़े नौ सौ रुपये प्रति कुंटल तक। आलू हमारा तेरह रुपये तक ज्योति, बाकी सभी लाट बारह रुपये तक, नेफेड प्याज हमारा साढ़े नौ सौ रुपये तक। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट करें, चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान जय किसान जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम।